नमस्कार दोस्तों, हमारे Online Tuition Adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, अंग्रेजी पढ़ना और लिखना कैसे सीखें का यह Master Class-3 है। इस क्लास में मैं आपको पूरे मतलब कि कैसा भी English में वर्ड मिले या कोई भी यदि आपको सेंटेंस मिलता है या कहीं पर भी व्हाट्सअप, फेसबुक या इंस्टाग्राम पे आपको मैसेज लिखा हुआ मिलता है English में, मैं उसको बिल्कुल आसान तरीका से इसी क्लास में आपको English टू हिंदी में ट्रांसलेट करना सिखाऊंगा कि कैसे English में लिखा है उसको आसानी से आप देखते ही पढ़ देंगे। दोस्तों, जैसे कि आपको मैं बहुत सारे वीडियो में एक एक क्लास में प्रोवाइड कराया हूँ, जिसमें पूरे मतलब कि एक ऐसा वीडियो में बना था जिसमें केवल अ की मात्रा से रिलेटेड था, आ की मात्रा, छोटी की मात्रा, बड़ी की मात्रा, इस तरीके से स्टेप वाइज मैंने बहुत सारा वीडियो बनाया है। लेकिन आज के इस मास्टर क्लास में मैं आपको एक ही जगह इसी क्लास में टोटल चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ, एक साथ आपको सब कुछ मिलने वाला है। तो दोस्तों, इस क्लास को पूरे लास्ट तक देखिएगा और यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो आइए दोस्तों, बिना देरी किए हुए इस क्लास को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम लोग पहला कंसेप्ट ये सीखेंगे कि जैसे लिखा है डी ए एल, तो इसको हम लोग दोस्तों दाल पढ़ें या डाल पढ़ें या दल पढ़ें, क्या पढ़ें। देखिए इसका तीन हिंदी निकल रहा है। देखिए कितना मतलब कि आश्चर्य की बात है कि एक English ये लिखा है डी ए एल, इसका यहाँ पे तीन ठो हिंदी निकला, ठीक ना, तीन हिंदी निकला, तीनों में से क्या पढ़ें। उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा है एम ए एन, इसका दोस्तों हिंदी हम लोग माड़ पढ़ें या मन पढ़ें, ठीक ना, या मान पढ़ें, क्या पढ़ें। देखिए इसका भी तीन अर्थ निकला। तो आज की इस क्लास में मैं इन सबको बिल्कुल आसान तरीके से आपका जो भी दिमाग में चलने वाला कन्फ्यूजन है ये सब कुछ क्लियर करूंगा। थोड़ा सा यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज की इस क्लास में आपको क्या-क्या पढ़ाने वाले हैं। ये देख रहा है कि अ की मात्रा है, इसके बाद आ की मात्रा वाला भी जो है, छोटी ई बड़ी ई, ये सब कुछ है। देखिए छोटी ई की मात्रा, जैसे इसको हम लोग रवि पढ़ेंगे, ठीक है ना, दीन गिरी, इस टाइप से। देखिए बड़ी ई की मात्रा भी है। उसके बाद आगे यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, बड़ी ई की मात्रा के बाद यहाँ पे ऊ की मात्रा देख रहे हैं ना, ऊ की मात्रा भी है, जैसे मुन्ना यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे देखेंगे जैसे लिखा है मुन्ना, लालू, ये सब है। कहाँ पे बड़ी ऊ का मतलब डबल ओ लिखा है तो बड़ी ऊ तो होगा ही होगा, यू भी लिखा रहता है तो बड़ी ऊ की मात्रा लगाकर हम लोग को पढ़ना पड़ता है। ये सब कुछ मैं बताने वाला हूँ। उसके बाद देखिए बड़ी ऊ की मात्रा, छोटी ऊ की मात्रा के बाद दोस्तों आपको एक की मात्रा यहाँ पे दिख रहा है, जैसे रेखा, ठीक ना, देवी, ये सब चीज़ है। उसके बाद आगे देखेंगे ए के बाद आए, ठीक है ना, शैल, कैद, बैद, ठीक है, ये सब कुछ मैं आपको सिखाने वाला हूँ इस class में। बहुत सारा चीज़ है दोस्तों, इसीलिए मैं बताऊँ कि एक जगह आपको सब कुछ मिलने वाला है। यहाँ पे देखिएगा शौच, औध, औ की मात्रा भी है, उसके बाद आपको अन की मात्रा, इस तरीके से बहुत सारा, इस तरीके से बहुत सारा चीज़ मैं आपको इस class में सिखाने वाला हूं। तो आइए दोस्तों, हम लोग स्टार्टिंग से, शुरू से इसको हम लोग समझते हुए आगे बढ़ते हैं। आपको इस class को देखना है और अच्छे से इसको प्रैक्टिस भी करना है। हो सके तो मैसेज में, कमेंट में आप लिख लिख कर भी भेजेंगे, क्योंकि लिखना ज़रूरी होता है। आइए शुरू से हम लोग इसको देखते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे नज़र डालेंगे दोस्तों हम लोग, जैसे लिखा है Master Class-3, ठीक है ना, इसमें स्वर और व्यंजन वर्ण की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कि ये है हिंदी का स्वर वर्ण और इसका English ऊपर है, जो कि मैं बहुत सारे class में बताया हूँ। आज यहाँ पे अब इसका विशेष चर्चा नहीं करने वाला हूँ, आगे मैं एक एक चीज़ को समझाने वाला हूँ। यानी ये सभी से बनने वाले, यानी जितने भी दुनिया में शब्द होते हैं इन्हीं से तो मिलकर बनता है, हिंदी हो या English हो, तो इन्हीं को टोटल को मैं इस class में आपको पढ़ाऊंगा। तो आइए फर्स्ट से हम लोग देखते हैं। जैसे कि दोस्तों मैं बताया था कि डी ए एल लिखा है तो दल होगा, दाल होगा या डाल होगा। देखिए इसका आंसर क्या होगा। आपको दोस्तों सबसे पहले वाक्य पे देखना है कि जो वाक्य एक साथ तो दो तीन शब्द लिखा होगा ना, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए कि लिखा है जे ए एन टी ए ऐसे, ठीक है, जनता, डी ए एल, तो यहाँ पे दल जो लिखा है इसको दल पढ़ेंगे, जनता दल। क्या पढ़ेंगे इसको हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों जनता दल। यहाँ पे दाल या डल नहीं पढ़ेंगे, गलत हो जाएगा ना। अगर वहीं लिखा, अगर वहीं लिखा है D A L B H A T, इसका मतलब क्या हुआ, दाल भात। क्या हुआ, दल भात तो नहीं हुआ, दाल भात इसका मतलब हुआ। तो यहीं पर डी ए एल को हम लोग दाल पढ़ दिए, पढ़ दिए ना। यदि लिखा है, लिखा है यहाँ पे P A U D H A, ठीक है, के ए डी ए एल। अब देखिए यहाँ पे इस डी ए एल को क्या पढ़ेंगे, P A U D H A को हम लोग पौधा पढ़ेंगे, आगे मैं बताऊंगा, औ की मात्रा में क्लियर हो जाएगा आपका। पौधा के ए से का, पौधा का डी ए एल यानी डाल, यहाँ पे क्या हो जाएगा डाल, ब्रांच, शाखा, समझ रहे हैं ना, पौधा का डाल। तो इस तरीके से दोस्तों शब्द पे डिपेंड करता है और वाक्य पे डिपेंड करता है कि वाक्य में कैसे यूज किया गया है। तो ऐसा नहीं है तीनों अर्थ सही था, डाल, दल और दाल तीनों सही था। अब आपको फोकस करना होगा कि जो जहाँ पे आप रीडिंग कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, वहाँ पे वो किस रूप में यूज किया है, ठीक ना। तो चलिए अब आगे एक एक चीज़ों को हम लोग प्रैक्टिस करते हुए आगे बढ़ते चलेंगे, ठीक है। तो एम ए एन को मन, मान और मार तीनों हो जाएगा, ठीक है ना। मन भी हो जाएगा, मान भी हो जाएगा।
वैसे ही दोस्तों लिखा है जे ए एल, तो इसका जल भी हो जाएगा, क्या हो जाएगा? जल, ठीक है। जाल भी हो जाएगा, शिकारी आया जाल बिछाया, तो जाल तो जे ए एल ही लिखेंगे। जल ही जीवन है तो जे ए एल जल। दोस्तों आज का क्लास बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, छोड़िएगा नहीं। जो दोस्त लगातार अब तक देख रहे हैं ना, आगे और भी मजा आने वाला है। आप फ्रेश होकर आराम से इस पूरे क्लास को लास्ट तक देखिएगा। बीच में दोस्तों मैं अपना व्हाट्सअप नंबर भी दे दूंगा, वहां से आपको टोटल मैं वीडियो भी भेज दूंगा, तो इंतजार कीजिए, क्लास को देखिए, आगे मैं नंबर भी दे दूंगा। बहुत सारे आपको इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है इस क्लास में। तो देखिए जल जाल, ठीक है ना, दोनों हो जा हो सकता है। ये अधिकांश दोस्तों ए वाले सेंस में होता है, दो तीन अर्थ निकलता है, और छोटी ई बड़ी ई में नहीं होता है, बाकी सब में नहीं होता है, यहाँ पे केवल देखना है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे लिखा है दोस्तों जी ए वाई ए, ठीक है, तो ये हो जाएगा गया। गया जगह का नाम है, गया नाम भी है। आप बचपन से सुनते आ रहे होंगे कि बहुत सारे लोग कहता है कि एक तनी ट्रांसलेट करके बताओ, गया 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 तो गया ही रह गया। तो इस तरीके से दोस्तों गया नाम है, गया जगह का नाम है, गया माने गया, ठीक है ना, गया ही रह गया। तो समझना है इस चीज़ को, देखिए कितना एक ही सेंटेंस में गया लिखा है और कितना अर्थ निकलता है, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखेंगे लिखा है के ए एम, तो ये कम भी हो जाएगा और काम भी हो जाएगा, दोनों हो जाएगा, घबराना नहीं है, ठीक है। कम और काम दो ही, इससे दो के अलावा दूसरा अर्थ नहीं निकलेगा, ठीक है। एन ए जी है तो नग भी हो जाएगा और नाग भी हो जाएगा, दोनों हो जाएगा। चलिए सही है, दोनों सही है। चलिए आगे आइए, यहाँ पे लिखा है दोस्तों पी ए पी ए, तो पापा, सिंपल सी बात है कि पापा होगा, ठीक है। एस ए आर, तो यहाँ पे देखिए सर भी हो जाएगा और एस ए आर है तो सार भी हो जाएगा, क्या हो जाएगा? सर और सार दोनों होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है दोस्तों आर ए जे ए, तो राजा, क्या होगा? राजा, राजा, क्या हो जाएगा? राजा। आर ए एम ए, तो ये हो जाएगा रामा, रा मा, ऐसे रामा, ठीक है, रामा। इसके बाद देखिए के ए एल, तो काल, क्या होगा? का ल, काल, ठीक है, काल। उसके बाद देखिए एम ए एल ए, तो माला, क्या हो जाएगा? मा ला, माला, ठीक है, एम ए एल ए माला। आर ए डी एच ए, तो राधा, क्या हो जाएगा? रा धा, ऐसे राधा, ठीक है, राधा। पी ए पी ए, तो पापा, अभी ऊपर दो बार रिपीट हो गया दोस्तों, पापा होगा, ठीक है।
आर ए एम ए तो रामा, क्या हो जाएगा? आप देखते चलिए दोस्तों, प्रैक्टिस करते चलिए। देखिए लास्ट में ए लगा होगा तो हर हाल में आ की मात्रा लगेगा ही लगेगा। दिक्कत कहाँ पे होगी, बीच में जो लगा हुआ है अ होगा कि आ होगा। तो जैसे ही आप शब्द मिलाकर पढ़ेंगे आपको पता लग जाएगा। आप पप्पा नहीं ना कहेंगे, पापा कहेंगे, ठीक ना। अब रमा नहीं रामा, रामा भी हो सकता है यूज अगर सेंटेंस में होता है तो रमा भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिए यहाँ पे अब आइए छोटी ई बड़ी ई छोटा उ बड़ा उ की मात्रा पे हम लोग समझते हैं। जैसे यहाँ पे दोस्तों है आर ए भी आई, क्या है आर ए भी आई, तो देखिए यहाँ पे आई है तो छोटी की मात्रा हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आई का बड़ी की मात्रा भी होता है, मैं आगे समझाऊंगा। थोड़ा सा यहाँ पे देख लीजिए रवि लिखा है, क्या लिखा है र वी, ये रवि ही होगा, ठीक है, रवि। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे डी आई एन, तो ये हो जाएगा दी न, दिन, क्या हो जाएगा दी न, ऐसे दिन, ठीक है, दिन। जी आई आर आई तो गिरी, क्या हो जाएगा गी री। अब यहाँ पे देखिए यही आई है तो छोटी की मात्रा हुआ, फिर आई है तो बड़ी की मात्रा हुआ, ये कैसे हुआ इसको समझते हैं, ठीक है। देखिए अब वही चीज़ है कि शब्द पे डिपेंड करता है, माने शब्द देखना होगा कि शब्द कैसे है। जैसे यहाँ पे गिरी ऐसे ही लिखा जाता है, भले आई हो लेकिन ऐसे ही लिखा जाता है। लेकिन थोड़ी सी समझने के लिए मैं आपको बता दूं कि यदि लास्ट में आई आता है, लास्ट में, ठीक ना, अंत में आई आता है तो ज़्यादातर चांस रहता है कि बड़ी की मात्रा ही आए। कब? जब पहले वाले अक्षर में, जस्ट लास्ट माने पहले वाले अक्षर में या तो छोटी ई की मात्रा हो या आ की मात्रा हो, ये भी चीज़ ध्यान रखना है। छोटी ई की मात्रा हो या आ की मात्रा हो, बड़ी की मात्रा में भी बहुत जगह हो जाता है, जो कि मैं इस शब्द में लिखा हूँ, आगे मैं शब्द लिखा हूँ समझाने के लिए, आगे देखते चलिए समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा है दोस्तों C double H A V I, तो ये हो जाएगा छ वी, क्या हो जाएगा छवि, ठीक है। छवि अच्छे से नहीं लिखा पा रहा है, चलिए आगे देखते हैं हम लोग, छवि हो गया। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा है M I double T I, M I double T I, तो ये हो जाएगा मिट्टी, क्या हो जाएगा मी ट और फिर ट संयुक्त ऐसे मिट्टी। देखिए यहाँ पर भी आ गया ना, बड़ी की मात्रा या इसमें छोटी की मात्रा है, तो थोड़ी सी इसको ध्यान रखना है। चलिए एस एच आई भी, तो ये हो जाएगा शिव, शिव ही शक्ति, चलिए शिव हो गया। उसके बाद देखिए M I T H I, तो ये हो जाएगा मिट्टी, क्या हो जाएगा तो मिट्टी। देखिए कैसे होता है, खूब ध्यान से देखिएगा। मिट्टी जो हम लोग लिखते हैं तो ऐसे मी ठी, मीठी आम, तो यहाँ पे आई है तो बड़ी की मात्रा हो गया ना। उसके बाद देखिए D double E P A, तो द में बड़ी की मात्रा तो होगा ही होगा, ठीक है। दी पी ए है तो पा, दी पा, ऐसे दीपा, ठीक है। उसके बाद देखिए दोस्तों जे डबल ई भी, तो जीव, ज में बड़ी की मात्रा डबल ई रहेगा तो बड़ी ई होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, कोई दिक्कत नहीं है। छोटी ई की मात्रा में दिक्कत होती है, आई रहता है तो कि क्या होगा दोनों में। अब यहाँ पे देखिए जैसे मैं मैं बताया हूँ कि पहले वाले में यदि छोटी ई हो, माने ई हो बड़ी ई हो, और फिर बाद वाले में भी अगर ई की बात आए, जैसे यहाँ पे है आई रहे, तो अधिकांश केस में बड़ी की मात्रा होता है, वो मैं ऊपर बताया हूँ। लेकिन यहाँ पर देखिए आ की मात्रा भी मैं बताया हूँ कि रहे, जैसे रानी क्या हो जाएगा, रानी, पानी, जानी, ठीक ना, खाली, बाली, ये सब में आप देखेंगे तो बड़ी की मात्रा आएगा, ठीक है। जैसे रा नी, रानी, क्या हो जाएगा, रानी। उसके बाद यहाँ पे देखिए B H A B H I, तो भा भी क्या हो जाएगा, भा भी, ऐसे भा भी, ठीक है। उसके बाद देखिए के ए एल आई, तो काली है ना, का ली, देखिए काली सब में बड़ी की मात्रा मिल रहा है आपको, काली। समझते चलिए, लिखावट पर उतना ध्यान नहीं देना है क्योंकि ये स्क्रीन रिकॉर्ड में अच्छे से राइटिंग नहीं बैठता है। देखिए यहाँ पे लिखा आर आई टी ए, तो रीता, क्या पढ़ेंगे, रीता, ऐसे रीता। के ए के आई, तो ये काकी होगा हंड्रेड परसेंट का, मतलब कि बड़ी की मात्रा ही आएगा, का इसको हटा ही देते हैं, का की क्या हो जाएगा, का की, ठीक है। उसके बाद बी ए एल आई, तो ये हो जाएगा बाली, क्या हो जाएगा, बाली, ऐसे बाली, क्या होगा, बाली, ठीक है, बाली। बी आई भी आई, तो वी बी क्या हो जाएगा, बी वी, ऐसे बी वी, बी वी, ठीक है। एन आई टी यू, तो नीतू, क्या हो जाएगा, नी नी तू, ऐसे नीतू हो सकता है। नाम है दोस्तों, थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाए। चलिए यहाँ पे देखिए M A N J H I, तो माझी क्या हो जाएगा, माँ, एन है तो चंद्र बिंदु यहाँ पे लग, क्योंकि माझी नाम आप देखे होंगे ऐसे ही लिखाता है, ऐसे माझी, ठीक है, तो माझी है। उसके बाद आइए देखिए दोस्तों, ये रिवीजन का क्लास है, मास्टर क्लास है, जिसमें बहुत सारे चीज़ एक साथ आपको मिल रहा है, तो थोड़ी सी फास्ट में होगा क्योंकि ऑलरेडी दोस्तों मैं इन सब का एक एक स्पेशल वीडियो बनाया हूं। यदि आप नहीं देखे होंगे तो आप दोस्तों इस नंबर पे यदि मुझे आप व्हाट्सअप करेंगे या कॉल करेंगे तो मैं पिछला टोटल क्लास पूरे मतलब ये एक्सप्लेन करके एक एक का वीडियो बना हुआ है, मैं आपको भेज दूंगा, बहुत अच्छे से जल्दी आप सीख जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
यहाँ पे है दोस्तों एम ए टी आई, तो माटी क्या हो जाएगा? मा, माटी, ऐसे माटी, ठीक है। एस एच आई भी तो शिव ऊपर मिला हुआ था। डी ए डी एच आई, तो यहाँ पे खूब ध्यान से देखिए, डी ए है तो दा हो जाएगा, डी एच से ढ भी होता है, डी एच से ध भी होता है, डी एच से ऐसे भी होता है, ड़ होता है। तो यहाँ पे क्या बन रहा है? दाढ़ी, क्या बन जाएगा? दाढ़ी। तो दाढ़ी ही हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, दाढ़ी, दाढ़ी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, इसके बाद दाढ़ी के बाद आगे यहाँ पे जी ए डी आई, तो ये हो जाएगा गाड़ी, गाड़ी, क्या हो जाएगा? गाड़ी। देखिए डी से द भी होता है, डी से ड भी होता है और डी से ऐसे ड़ भी होता है, तो गाड़ी अच्छा मतलब शब्द बन रहा था तो गाड़ी हुआ। के ए एस एच आई, तो काशी, क्या हो जाएगा? का शी, ऐसे काशी, ठीक है, काशी। उसके बाद देखिए एम ए एन आई, तो मनी, क्या हो जाएगा? म नी, ऐसे मनी। मनी मिराज का आप बहुत सारा कॉमेडी देखते होंगे हमेशा, ठीक है। यहाँ पे देखिए दोस्तों पी आई टी ए, तो पिता, क्या हो जाएगा? पी ता, ऐसे पिता ऐसे लिखाता है, ठीक है। भी डबल ई आर, तो वीर, क्या हो जाएगा? वी र, वीर, ठीक है, वीर। के एच डबल ई आर, तो खीर, क्या हो जाएगा? खी, खीर, ऐसे खीर, ठीक है, वीर खीर। उसके बाद देखिए के यू टी ए, तो कुत्ता, क्या हो जाएगा? कु, यहाँ पे देखते हैं कु ता, ऐसे कुत्ता, ठीक है, कुत्ता। M U double N A, तो देखिए यहाँ पे सॉरी दोस्तों, कुत्ता का जो है ना के यू डबल टी होता है, क्या होता है? डबल टी, क्योंकि आधा त फिर पूरा त होता है, ठीक है, तो ये गलती टाइपिंग हो गया है, कुत्ता होगा। वैसे ही यहाँ पे मुन्ना है तो मुँह आधा न फिर पूरा न और ऐसे आ की मात्रा ऐसे होगा मुन्ना, क्या होगा? मुन्ना, ठीक है। उसके बाद देखिए L A L double O, L A L double O, तो ला लू, ऐसे लालू, लालू का आलू। चलिए आगे देखिए S H U B H, तो शुभ, छोटी यू की मात्रा, फिर यही यू से बड़ी यू की मात्रा भी आगे मिलेगा जहाँ पे मैं समझाऊंगा। यहाँ पे देखिए ए एन यू, तो यू से क्या होता है? ऊ होता है, आपको पता है, ऐसे मात्रा होता है, तो ये हो जाएगा अनु, क्या हो जाएगा? अ नु, ऐसे अनु, ठीक है।
उसके बाद देखिए अनु के बाद आर यू पी ए, तो रूपा क्या हो जाएगा, रू, र में बड़ी उ की मात्रा होगा दोस्तों, रूपा। देखिए र में ऐसे दिया जाता है तो छोटी की मात्रा है, गोल करके ऐसे दिया जाएगा तो बड़ी उ की मात्रा है, तो रूपा ऐसे होगा। अब यहाँ पे आप पूछेंगे सर यू है तो आप बड़ी उ की मात्रा कैसे लगा दिए, कैसे हुआ, आगे समझते हैं, और भी शब्द आपको मिलने वाला है, ठीक है, जो कि यू होगा लेकिन बड़ी उ की मात्रा होता है। आगे देखेंगे यहाँ पे दोस्तों लिखा है पी यू जे ए, तो ये हो जाएगा पूजा। क्या हो जाएगा, पू, ऐसे पूजा नाम है दोस्तों, बड़ी उ की मात्रा लिखाता है, यू से बड़ी उ कैसे हुआ आगे देखेंगे, सॉरी पूजा फिर यहाँ भी दो बार टाइपिंग हो गया। आर ए जे यू, अब देखिए यहाँ पे ये हो जाएगा राजू। देखिए ज में बड़ी उ की मात्रा आया जबकि यू है, तो देखिए वही चीज़ है दोस्तों, जब लास्ट में यू रहे और उसके पहले, उसके पहले यदि आ की मात्रा आ रहा है, मतलब कि जैसे B A B, B A H U है, तो इसके लिए तो ये बहु होगा, बाहु भी हो सकता है, बहु भी, जैसे बाहुबली, तो बाहु आप बोल सकते हैं ऐसे बाहु, ठीक है ना। देखिए बाहुबली आप ऐसे लिखेंगे, बाहुबली, ऐसे छोटी की मात्रा होता है, लेकिन ये बाहु होगा, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे ये राजू है, फिर आगे क्लियर मैं करता हूँ, और भी शब्द है दोस्तों, एक आध शब्द पे समझ में नहीं आता है तो बहुत सारे शब्द हैं यहाँ पे देखेंगे। एफ ए जी यू, तो ये हो जाएगा फागु। क्या हो जाएगा, फा। देखिए ग में बड़ी की मात्रा आया, आया ना, तो कहने का मतलब यदि आ रहे पीछे वाले में यदि आ के निकल रहा है ना तो उ की मात्रा आए तो बड़ी उ की मात्रा हो गई, जैसे फागु, राजू, काजू, शालू, आलू, भालू, समझ रहे हैं ना, अब आप समझ गए होंगे ये चीज़। चलिए उसके बाद देखिए यहाँ पे दोस्तों लिखा है बी ए एच यू, तो बहु होगा, बाहु होगा, दोनों होगा। पी ए एस एच यू, तो ये हो जाएगा पशु। क्या हो जाएगा, पशु, ऐसे पशु, ठीक है, पशु हो जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आर यू एच आई, तो ये हो जाएगा रूही। क्या हो जाएगा, रू ही, ऐसे रूही, ठीक है, रूही। पी यू आर आई, तो ये हो जाएगा पूरी, पूरी, ऐसे पूरी, ठीक है, पूरी, पी यू आर आई है तो पूरी। सी एच यू एन आई, तो चुन्नी, चुन्नी, ऐसे चुन्नी, ठीक है। चलिए आइए और भी शब्द को देखते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों लिखा है जे यू एच आई, तो ये हो जाएगा जू। देखिए ज में बड़ी उ की मात्रा हो जाएगा और ही, ऐसे जूही, जूही ऐसे लिखाता है, जा में बड़ी उ की मात्रा रहेगा। वैसे ही रूही होगा, आर तो बड़ी उ की मात्रा, ऐसे ही रूही, क्या हो जाएगा, रूही। तो देखिए यहाँ पे इस टाइप से मिले जूही, रूही, सुही, ठीक ना, तो बड़ी उ की मात्रा होगा यू का English, माने यू का जो English है उसका हिंदी बड़ी उ की मात्रा में निकलेगा।
चलिए जी ओ एल यू तो गोलू, यहाँ पर भी वही है, गोलू भोलू मोलू, तो ऐसे भी रहे तो लास्ट में यू हो तो बड़ी ऊ की मात्रा निकलेगा। इस टाइप से शब्द मिलेगा तो आपको ऐसे ही करना है। फिर यहाँ पर देखेंगे दोस्तों लिखा है S A D H U, तो ये हो जाएगा सा, साधु, ऐसे साधु, ठीक है। टी डबल ओ एल तो टुल, क्या टू ल, ऐसे टुल, ठीक है, tool. D H double O P तो धूप, क्या हो जाएगा धू, ऐसे धू, धू अप, ऐसे धूप, ठीक है, धूप, क्योंकि बड़ी ऊ की मात्रा होगा, डबल ओ है तो सिंपल सी बात है। पी यू एन ए तो पूना, क्या हो जाएगा पू, यहाँ पे बड़ी ऊ की मात्रा होगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा पूना, ऐसे पूना, या पुणे रहे तो एन ई रहता। पी यू आर आई तो ये हो जाएगा पूरी, क्या होगा पूरी, ऐसे पूरी, ठीक है। एम ए डी एच यू तो मधु, क्या हो जाएगा म धु, ऐसे मधु, ठीक है, मधु। के ए जे यू तो काजू, क्या काजू, काजू, ऐसे होगा काजू। के ए पी यू तो कप्पू, क्या हो जाएगा क पू, कप्पू। आर आई पी यू तो रिपू, क्या हो जाएगा री पू, ऐसे रिपू, ठीक है, रिपू। रिपू के बाद देखिए आर ई के एच ए तो रेखा, क्या रे खा, ऐसे रेखा, ठीक है। एम ए एच ई तो माहे, क्या हो जाएगा मा हे, ठीक है, माहे। एम ई जी एच ए, देखिए ई आया ना तो ई से ए होता है, मैं नहीं बता पाया आपको, ई से ए होता है, ई से ए ऐसे एकले लगता है, ठीक है, तो वही वाला है। एम ई जी एच ए तो एम ई से मे और जी एच ए है तो घा, मेघा। मैं स्पेशल दोस्तों वीडियो सबका बनाया हूँ, यहाँ पे फास्ट में मैं आपको मास्टर क्लास है इसलिए मैं तेज़ी में करा रहा हूँ ताकि आपका रिवीजन हो जाए। जो दोस्त शुरू से देख रहे हैं उनका, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है ना, क्विक रिवीजन उनका हो रहा है। और जो दोस्त नहीं देखे हैं कभी भी, वो भी यदि देखते हैं तो यहाँ से सीख पाएंगे, लेकिन उतना अच्छे से नहीं हो पाएगा जितना अच्छे से वो एक एक मेरा वीडियो देखेंगे तो हो पाएगा। इसके लिए दोस्तों मैं नंबर दिया हूँ, वहाँ से आप क्लियर कर सकते हैं। चलिए एस ई टी यू तो ये हो जाएगा सेतु, क्या हो जाएगा से, एस ई है तो से, टी यू है तो तू, ऐसे सेतु, ठीक है। डी ई तो दे, भी आई तो वी, देवी। ई से क्या होता है ए होता है, ई से ए तो देवी, ऐसे देवी, ठीक है। बी ई बी आई तो बेबी, क्या हो जाएगा बे बेबी, ऐसे बेबी, ठीक है, बेबी। उसके बाद देखिए एम ई एल ए तो मेला, क्या हो जाएगा? मेला, ऐसे मेला, ठीक है। बी ई टी ए तो बेटा, बेटा ऐसे बेटा, ठीक है। S A V A, S E रहेगा, सॉरी दोस्तों एस ई तो सेवा, क्या हो जाएगा? सेवा, ऐसे सेवा, ठीक है। एस ई वी ए तो सेवा। उसके बाद देखिए बी ई टी आई तो बेटी, बे टी ऐसे बेटी। पी ई आर यू तो पेरू, पे रू ऐसे पेरू, ठीक है, पेरू। जे ई टी एच ए तो जेठा, जे जेठा ऐसे जेठा, ठीक है, जेठा। जेठा के बाद देखिए यहाँ पे एच ई एम ए तो हेमा, हे एच ई तो हे, एम ए तो माँ, हेमा, ठीक है, हेमा। डी ई वी आई तो देवी, दे वी ऐसे देवी, ठीक है, देवी। के एच ई आर तो खेर, क्या हो जाएगा? खे र ऐसे खेर, ठीक है। एस एच ए आई एल तो शैल, क्या होगा? शै, शैल ऐसे शैल, ठीक है, शैल। के ए आई डी तो कैद, क्या हो जाएगा? कै द कैद, ठीक है, कैद। उसके बाद देखिए बी ए आई डी एच तो वैध, क्या बोलेंगे इसको? बै ध ऐसे वैध, ठीक है, वैध। उसके बाद देखिए वैध के बाद यहाँ पे एल ए आई एल ए तो लैला, क्या? लै ला ऐसे लैला। ए आई दोस्तों ए आई से आई होता है, ठीक ना, आई ए आई जहाँ जहाँ है वैसे आई होगा, ठीक है, तो लै ला लैला ऐसे होगा। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे आर ए आई एन तो रैन, क्या हो जाएगा? रै न रैन, ठीक है, रैन। बी ए आई एल तो बी ए आई है तो बै बै ल ऐसे बैल, ठीक है, बैल। जी ए आई आर तो गैर, क्या हो जाएगा? गै र, जी ए आई तो गै, आर से र। एस एच ए आई के एच तो शैख, एस एच से स होता है ना, तो शै के एच से ख, शैख, ठीक है। बी ए आई टी तो बैट, ये हो जाएगा बै ट ऐसे बैट, ठीक है, बैट हो जाएगा। उसके बाद देखिए बैट के बाद V A I D H, तो वै, वी ए आई है तो वै, डी एच से ध ऐसे वैध है, ठीक है, वैध। जे ए I T तो जैट, जय, जे ए आई तो जय, टी से ट ऐसे जैट, क्या हो जाएगा जैट। एफ ए I Z तो फैज, फै ज ऐसे फैज, ठीक है, फैज। एम ओ टी I तो मोती, मो ती ऐसे मोती, ठीक है, मोती। एम ओ एल तो मोल, मो ल ऐसे मोल, मोल। आर ओ जेड आई तो रोजी, रो जी ऐसे रोजी, ठीक है, आर ओ जेड आई तो रोजी। उसके बाद यहाँ पे देखिए एम ओ डी I तो मोदी, मो, ओ से क्या होता है दोस्तों, ओ से ओ ही होता है, तो जहाँ पर भी ओ रहेगा ओ की मात्रा लगेगा। जैसे म में ओ की मात्रा ऐसे होता है, एक आकार होगा और एक एकले होगा, ठीक से लिखते हैं, एक आकार और एक एकले ऐसे होता है। जैसे एम ओ डी I है तो मो दी ऐसे मोदी, ठीक है, मोदी। उसके बाद देखिए के ओ टी I तो कोटी, को टी ऐसे कोटी, ठीक है। एस ओ एन तो सोन, लेकिन आप वर्ड मीनिंग वाला में पढ़ेंगे एस ओ एन तो सन पढ़ेंगे, ठीक है ना, लेकिन यहाँ पे सोन है, सोन पापड़ी, सोनपुर, ये सब बड़े बड़े शब्दों में क्लियर हो जाएगा, मिल जाएगा वहाँ पे दोस्तों। एस ओ एन आई तो सोनी, क्या पढ़ेंगे, सो सोनी ऐसे, एस ओ एन आई तो सोनी, ठीक है, क्या हो जाएगा सोनी। जी ओ बी एच I तो गो, जी ओ से हो जाएगा गो, बी एच I है तो भी, ऐसे गोभी, ठीक है। बी ओ एल I तो बोली, बी ओ से बो, एल I है तो ली, ऐसे बोली, ठीक है। बोली के बाद यहाँ पे पढ़ेंगे पी ओ टी I तो पोटी या पोती, दोनों बोल सकते हैं, पोती भी बोल सकते हैं, पोटी भी बोल सकते हैं, ठीक है। पी ओ एच ए तो पोहा, पो हा ऐसे पोहा, ठीक है, पोहा। उसके बाद देखिए दोस्तों एच ओ जेड आई तो हो जी, क्या हो जाएगा हो जी, ऐसे हो जी, ठीक है, हो जी। हो जी के बाद देखिए एल ए यू के आई तो लौकी, क्या हो जाएगा? लौ, लौकी, ऐसे लौकी, ठीक है, लौकी। के ए यू डी आई कौड़ी, कौ, कौड़ी, ऐसे कौड़ी, ठीक है, कौड़ी। पी ए यू एल पौल, पौ ल, ऐसे पौल, ठीक है, पौल। उसके बाद देखिए एस ए यू डी आई तो सऊदी, क्या होगा? सौ, सऊदी, ऐसे सऊदी, ठीक है। P A U D H A, अब देखिए ए यू आएगा, ए यू तो औ होगा, क्या होगा? औ होगा, और इसका मात्रा ऐसे होता है। तो जैसे P A U, A U आए तो क्या हो जाएगा? पौ, क्या हो जाएगा? पौ। डी एच ए तो धा, ऐसे पौधा, क्या हो जाएगा? पौधा। पी ए यू एस एस तो पौष, क्या पढ़ेंगे? पौ, पौष, ऐसे पौष, ठीक है, पौधा हो गया, पौष हो गया। पौष के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे एन ए यू के ए तो नौका, क्या हो जाएगा? नौ, नौ, एन ए यू तो नौका, ऐसे नौका, ठीक है, दो बार लिखा गया दोस्तों। जे ए यू एन तो जॉन, क्या हो जाएगा? जौ, जॉन, जॉन, ए यू से औ होता है। उसके बाद देखिए S H A U C H तो शौच, क्या हो जाएगा? शौ, शौ, श, ऐसे शौच, ठीक है, S A you C H शौच। जी ए यू एन ए तो गौना, क्या हो जाएगा? गौ, गौ ना, ऐसे गौना, ठीक है। ए यू डी एच तो औध, क्या हो जाएगा? औ ध, औध, ठीक है, ए यू डी एच तो औध। के ए एन एस, अब देखिए ए एन एस आया तो ए एन से क्या होता है? अन होता है। तो देखिए यहाँ पे समझ लीजिए थोड़ा सा अच्छे से, ए एन से होगा अन होता है ना, इसका मात्रा एक बिंदी होता है। तो के ए एन है तो कंस, क्या हो जाएगा? कंस, एस से स हो जाएगा कंस। आर ए एन जी है तो रंग, ग ऐसे रंग। ए एन डी एच ए तो अंधा, क्या हो जाएगा? अंधा, ऐसे अंधा, ठीक है, अंधा। तो यह बिंदी का आधा न होता है, ठीक है। और देखिए बिंदी का तीन ठो अर्थ निकलता है दोस्तों, आधा न, उसके बाद देखिए आधा न भी होगा, माने ए एन है तो आधा न होगा या आधा अण होगा, ठीक है, दोनों हो सकता है। जैसे यहाँ पे लिखा पी ए एन डी ए तो पंडा, तो यहाँ पे ऐसे होगा पंडा, आधा अण हो जाएगा, ठीक है। और यदि एम रहेगा तो आधा म होगा, जैसे रंभा खंभा, आगे मैं बता दूंगा। एस ए एन टी ए है तो शांता क्या हो जाएगा? शांता, ऐसे Shanta. P A N C H तो ये हो जाएगा पंच, क्या हो जाएगा? पंच, ऐसे पंच, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखिए एल ए एन के ए तो लंका, क्या हो जाएगा? लंका, ऐसे लंका, ठीक है, Lanka. S A N D H I, S A N D H I तो संधि, ऐसे संधि, क्या हो जाएगा? संधि। जी ए एन जी ए तो गंगा, जी ए एन है तो गंगा, ऐसे गंगा, ठीक है। वी ए एन एस तो भी से वह होता है, ए एन है तो बिंदी है, वंश क्या हो जाएगा? वंश। R A M B H A, अब देखिए ए एम है तो जैसे रंभा, देखिए ऐसे भी लिख सकते हैं, आधा म और भा ऐसे भी लिख सकते हैं। और रंभा को दोस्तों इस आधा म के बदले बिंदी भी हम लोग लिख सकते हैं, लेकिन English में एम होगा ही होगा, ठीक है। भले हिंदी में बिंदी लिखा जाएगा, हिंदी में बिंदी हो जाएगा, लेकिन English में एम रहेगा। जैसे K H A M B H A है तो इसको हम लोग खम्भा पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? खम्भा, ऐसे लिख सकते हैं, या इसी को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, खम आधा म और भा, खम्भा। तो दोस्तों ये था master class, master class three था। यदि जो दोस्त शुरू से लास्ट तक इस क्लास को देखे होंगे ना, उनका समझिए कि बहुत सारा चीज़ क्लियर हो गया होगा। वो छोटे-छोटे दो अक्षर तीन अक्षर वाले शब्दों को कोई भी कहीं भी English में मिलता है उनको देखते ही वो पढ़ देंगे आसानी से। दोस्तों इसके बाद मास्टर क्लास फोर अपलोड होगा, जिसमें आपको तीन अक्षर चार अक्षर के बड़े-बड़े शब्द मिल जाएंगे एक साथ, और आप आसानी से जल्दी से जल्दी प्रैक्टिस करके इस मास्टर क्लास के द्वारा जल्दी आप English पढ़ना लिखना और बोलना सीख सकते हैं। और दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि आपको बहुत अच्छे से हिंदी भी बिल्कुल स्टार्टिंग से आ जाए, तो उसके लिए दोस्तों मेरा जो चैनल है लर्न हिंदी, क्या है? लर्न हिंदी, उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वहाँ पे केवल हिंदी पढ़ाई होती है। और ये जो Online Tuition Adda से जो देख रहे हैं आप वीडियो, यहाँ पे हिंदी और English दोनों होती है। जो दोस्त बीच में से छोड़कर डायरेक्ट लास्ट में देखने आ गए होंगे या लगातार नहीं देखे होंगे, उनको काफ़ी दिक्कत होगी। ये क्लास देखने का कोई मतलब नहीं है। कोई भी मेरा क्लास दोस्तों आप लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि बहुत मेहनत से मैं एक एक क्लास को तैयार करता हूँ। दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि आपको मैथ भी पढ़ने आ जाए, तो उसके लिए दोस्तों मेरा ऑनलाइन मैथ्स अड्डा चैनल है। क्या है? ऑनलाइन मैथ्स अड्डा, उसको भी सब्सक्राइब कीजिए और वहाँ पर भी बिल्कुल आसान तरीके से आप मैथ बिल्कुल स्टार्टिंग से zero लेवल से आप सीख सकते हैं। तो दोस्तों ये तीनों चैनल से आप बहुत अच्छे से हर चीज़ मेरे ही द्वारा सीख सकते हैं। आप कभी भी पढ़े लिखे नहीं हैं, कुछ भी पढ़े लिखे नहीं हैं, फिर भी आप बिल्कुल स्टार्टिंग से दोस्तों मेरे द्वारा आप हर चीज़ को सीख सकते हैं। तो दोस्तों यह क्लास कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।